यूपीएससी 2020 का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। एग्जाम में सात सौ इकसठ अभ्यर्थी सफल हुए हैं। SHUBHAM KUMAR ने एग्जाम में टॉप किया है। bihar के KATIHAR के रहने वाले हैं शुभम। वहीं अगर बाकी की बात करें तो दूसरे नंबर पर जागृति अवस्थी रही है। यश जालका को तीसरा स्थान मिला है। तो काफी लंबे समय से इंतजार था। bihar के लाल ने एक बार फिर कमाल किया है। bihar के KATIHAR से लेकर SHUBHAM KUMAR ने यूपीएससी परीक्षा में टॉप किया और एक नया रिकॉर्ड बनाया है। सिविल सेवा परीक्षा 2020 में पहला स्थान पाने वाले SHUBHAM KUMAR ने आईआईटी बॉम्बे से बीटेक किया है। बता दें कि KATIHAR जिले के निवासी शुभम को 2019 में 290 रैंक प्राप्त हुआ था, लेकिन इस बार उन्होंने टॉप कर पूरे bihar का नाम रोशन किया है। तो वहीं शुभम की इस सफलता पर उनके परिजनों ने खुशी जाहिर की है, तो नाम रोशन किया है। आनंद कुमार सिंह शुभम के भैया हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। आनंद जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका KASHISH NEWS में। और वाकई आप काफ़ी आनंदित भी होंगे क्योंकि आपके भाई ने जो परचम है वो लहराया है यूपीएससी 2020 की परीक्षा में, वो टॉप आए हैं। आ, किस तरीके से कितनी खुशी महसूस कर रहे हैं?
बहुत ही ज़्यादा खुशी है हम लोग को।
किस तरीके से जो शुभम की तैयारियां हैं वो चलती रही, घर परिवार के लोग कैसे जो है वो सपोर्ट करते रहे और किस तरीके से उनकी पढ़ाई चली?
बचपन से ही कुछ दिन तो पटने में रहे, उसके बाद वो तो विद्या विहार पूर्णिया जो वहाँ से आ, तो मैट्रिक किया, उसके बाद तब बोकारो से इंटर, वहीं से फिर उनका आईआईटी वहाँ बम्बई सिलेक्शन हुआ उसका।
हम्म। जी अच्छा, पूरा परिवार किस तरीके से साथ रहा उनकी पढ़ाई को लेकर के, आ, बाकी उनको भी कई कठिनाइयां भी सामने आ रही होंगी, तो किस तरीके से पूरे परिवार ने सपोर्ट किया कि नहीं आ, शुभम अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं तो उनको सपोर्ट किया जाए, माता-पिता से लेकर के, क्योंकि एक भाई की भी अहम भूमिका हो जाती है, तो किस तरीके से पूरे सदस्यों ने उनको सपोर्ट किया?
हाँ, तो ये तो पूरा तरह से पूरा परिवार हम लोग लगे हुए थे। बचपन में कहीं ले जाना तो छोटा था तभी तो ले जाना लाना पहुँचाना, तो जब मैट्रिक हुआ उसके बाद इंटर तो थोड़ा ज्ञान हुआ, तो उसके बाद फिर अपने से आना जाना स्टार्ट हुआ। उसके बाद पढ़ाई के से जुड़ा हुआ रहा। तब घर में भी ज़्यादा दिन मतलब रहता नहीं था, और घर में भी आता था तो पढ़ मतलब पढ़ते ही रहता था और कहीं आना जाना उसका होता नहीं था, बहुत कम, ज़्यादातर उसी किताब से ही जुड़ा रहता था।
जी। बिल्कुल। आगे शुभम के लिए कैसा जो सोच है वो परिवार में है, क्योंकि शुभम से और जो उम्मीदें हैं वो जाहिर सी बात है कि बढ़ गई होंगी, तो शुभम का भविष्य और किस तरीके से आप लोग देख रहे हैं?
बहुत ही अच्छा तरीके से देख रहे हैं उनका भविष्य।
हम्म। आपके माता-पिता की अगर बात करें तो माता-पिता की किस तरीके से जो भूमिका है वो दोनों भाइयों के लिए और खास करके शुभम के लिए रही?
और
चलिए बिल्कुल आनंद, बहुत बहुत जी जी आनंद।
कैसे पढ़ रहा है। जी।
तो आनंद हमारे साथ जुड़े हुए थे, शुभम के बड़े भाई हैं और बड़े भाई की भूमिका वाकई काफ़ी अहम हो जाती है जब आपके छोटे भाई पढ़ाई कर रहे होते हैं, कई तरीके की परेशानियां होती है, तो उन तमाम चीज़ों को लेकर के पूरे परिवार ने सपोर्ट किया और शायद यही वजह है और उनकी अपनी प्रतिभा है कि यूपीएससी 2020 में KATIHAR के इस लाल ने, शुभम ने अपना परचम लहराया है और टॉप किए हैं। तो एग्जाम में इस 761 अभ्यर्थी सफल हुए हैं, लेकिन बात अगर हम शुभम की करें तो शुभम का जो चर्चा है वो हर जगह हो रहा है, क्योंकि यूपीएससी एक बड़ी और प्रतिष्ठित परीक्षा होती है और इस परीक्षा में जो तैयारी कर रहे होते हैं उनका इंतज़ार भी लंबा होता है कि किस तरीके से वो इस परीक्षा को पास करें, एक जो प्रतिष्ठा वाली नौकरी है वो पाएँ, और शुभम ने वो कर दिखाया है और लिहाजा पूरे परिवार में जो खुशी का एक माहौल है वो बना हुआ है। और शुभम की इससे पहले की भी बात करें तो लगातार जो उनके एग्जाम्स होते रहे उन एग्जाम्स में उन्होंने अच्छे प्रदर्शन किए और उन्हें लगने लगा, परिवार वालों को भी लगने लगा कि नहीं शुभम बहुत आगे जाएगा, इसलिए शुभम का को पूरा जो सपोर्ट है वो पूरे परिवार का मिला। और जो बातचीत हुई शुभम के जो बड़े भाई हैं आनंद, उन्होंने बताया कि किस तरीके से वो पूरा परिवार जो है वो खुशी महसूस कर रहा है और शुभम के भविष्य से भी कई जो उम्मीदें हैं वो बढ़ गई है। और तमाम कठिनाइयों के बीच, चुनौतियों के बीच शुभम का पूरा परिवार सपोर्ट में लगा रहा और आज शुभम ने जो परचम है वो लहराया है। KATIHAR के रहने वाले इस लाल ने यूपीएससी 2020 में अव्वल स्थान हासिल किया है, टॉप हुए हैं और इसको लेकर के जो पूरा bihar और ख़ास करके जो KATIHAR ज़िला है वो खुद को शुभम को लेकर के गौरवान्वित महसूस कर रहा है।